नमस्कार साथियों, मैं Onkar Goswami आपका इस चैनल पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। hindi sahitya ka sankshipt itihas सीरीज के अंतर्गत आज हम आदिकाल के अंतर्गत नाथ साहित्य का अध्ययन करने वाले हैं, जो कि अपभ्रंश साहित्य के अंतर्गत आता है। इससे पूर्व हमने जैन साहित्य और उससे पूर्व हमने सिद्ध साहित्य का अध्ययन किया। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक निवेदन है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें। नाथ साहित्य के बारे में आदिकाल में सिद्ध साहित्य, जैन साहित्य और नाथ साहित्य अत्यधिक महत्वपूर्ण रहा है। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी, ये नाम बहुत महत्वपूर्ण है नाथ साहित्य के लिए। इन्होंने लिखा है नाथ साहित्य के बारे में कि नाथ पंथ या नाथ संप्रदाय सिद्ध मत, सिद्ध मार्ग, योग मार्ग, योग संप्रदाय, अवधूत मत एवं अवधूत संप्रदाय के नाम से प्रसिद्ध हैं। तो यह हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इसके विभिन्न नामों के बारे में लिखा है अपने ग्रंथों में कि नाथ संप्रदाय के अन्य नाम क्या हैं। तो नाथ पंथ भी कहते हैं इसे, नाथ संप्रदाय भी कहते हैं, सिद्ध मत भी कहते हैं, सिद्ध मार्ग, योग मार्ग, योग संप्रदाय, अवधूत मत और अवधूत संप्रदाय, ये सभी नाथ साहित्य के, नाथ परंपरा के नाम हैं और ये नाम हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार है। यह मुख्यतः ये दो संप्रदायों के नाम से विशेष जाना जाता है। तो ये प्रसिद्ध जो है वो सिद्ध मत से है और नाथ मत, इन दोनों से, दोनों नामों से ये प्रसिद्ध है नाथ साहित्य। इन दो भागों के नाम से पुकारे जाने का कारण है, कारण भी यहाँ पर स्पष्ट किया गया है। पहला है मत्स्येंद्रनाथ और दूसरा है गोरखनाथ। मत्स्येंद्रनाथ और गोरखनाथ, ये दो जो नाम है वो इसके कारण है, इन दोनों नामों के अलग-अलग। एक किंवदंती है कि गोरखनाथ मत्स्येंद्रनाथ के शिष्य हैं, किंतु मत्स्येंद्रनाथ परम योगी होकर भी नारी साहचर्य के आचार में फंस गए। तब उनके शिष्य गोरखनाथ को पता चला तो उन्होंने सजग किया, तब यह कथा प्रचलित है, जाग मच्छिंदर गोरख आयो। तो गोरख, एक किंवदंती है कि गोरखनाथ है वो मत्स्येंद्रनाथ के शिष्य हैं और जब मत्स्येंद्रनाथ नारी साहचर्य के आचार में फंस जाते हैं तो फिर उन्हें सचेत करने का काम उनके शिष्य गोरखनाथ करते हैं और तभी से यह पंक्ति वो चल पड़ी है, जाग मच्छंदर गोरख आयो। अब हम गोरखनाथ जी के बारे में चर्चा करते हैं। ये नाथ संप्रदाय के सशक्त प्रणेता थे।
इस संप्रदाय के सुप्रसिद्ध योगी रहे हैं गोरखनाथ जी। राहुल सांकृत्यायन ने लिखा है इनके बारे में, गोरखनाथ के बारे में, कि इनका समय 845 ईस्वी माना जाता है। गोरखनाथ से पहले अनेक संप्रदाय हुए, किंतु उन सबका विलय हो गया। गोरखनाथ की रचनाओं में गुरु महिमा, ये जो इनकी विशेषताएं हैं गोरखनाथ की रचनाओं की, कि उनमें क्या वर्णित है, उनकी क्या विशेषताएं हैं। गुरु महिमा, इंद्रिय निग्रह, प्राण साधना, वैराग्य, मन साधना, कुंडलिनी जगाना और शून्य समाधि का वर्णन इनकी रचनाओं में मिलता है और यही इनकी रचनाओं की विशेषताएं भी है। गोरखनाथ का हठ योग भक्ति काल में कबीर का हठ योग है, यह बहुत महत्वपूर्ण है। अभी हम यहाँ पर गोरखनाथ के संदर्भ में पढ़ रहे हैं कि ये हठ योग के का प्रयोग करते थे और यही हठ योग भक्ति काल में कबीर को प्रभावित करता है और कबीर भी इस पर विश्वास करते हैं। हठ योग का तात्पर्य यहाँ पर बताया गया है। ह और ठ का अलग अलग अर्थ है। ह का अर्थ सूर्य और ठ का अर्थ है चंद्रमा, और इनका समेकित जो अर्थ है वह है सूर्य चंद्र को जागृत करना। तो हठ का अर्थ हमें अच्छी तरह से स्पष्ट होना चाहिए। ह यानी सूर्य, ठ यानी चंद्रमा, और अर्थात सूर्य चंद्र को जागृत करना। हठ योग में मन की शुद्धि पर विशेष ध्यान दिया जाता है। मन की शुद्धि पर ध्यान दिया जाता है विशेष तौर से हठ योग में। महत्वपूर्ण पंक्ति है। इनकी कृतियों में षट चक्रों पर विशेष ध्यान दिया गया है। चक्र माने है षट चक्र। ये पंक्ति बहुत प्रसिद्ध है और पूछी भी जाती है कई बार। नौ लख पातरी आगे नाचे, पीछे सहज अखाड़ा, ऐसे मन ले जोगी खेले, तब अंतरी बसे पंडारा। ये मत जगत को अमूर्त मानता है। अगला ये पंक्ति भी महत्वपूर्ण है। अंजन माही निरंजन बेट्या, तिलमुख बेट्या तेल, मूर्त माही अमूर्त परस्या, भया निरंतर खेल। अब बात आती है भाषा की। इनकी भाषा सिद्धों की भाषा थी, इसलिए नाथ संप्रदाय को बौद्ध धर्म के वज्रयान सहजयान शाखा से निकला हुआ मानते हैं। बौद्ध धर्म इन इनकी जो भाषा है वो सिद्धों की भाषा थी और नाथ संप्रदाय को बौद्ध धर्म के अंतर्गत वज्रयान और सहजयान शाखा से निकला हुआ माना जाता है। तो नाथ संप्रदाय का जो बौद्ध धर्म से संबंध है, यानी कि बौद्ध धर्म से उपज हुई है नाथ संप्रदाय की।
चरपट नाथ के बारे में जानकारी लेते हैं। ये गोरखनाथ के शिष्य थे और जो बाह्य आडंबरों को रखने वाले साधुओं को फटकारते थे, यानी कि जो ऐसे साधु दिखावा करते थे उनको फटकारते थे। एक सेती पटा, एक नील पटा, एक तिलक जनेऊ, एक लंबी जटा। ये पंक्ति चरपटनाथ के बारे में बहुत प्रसिद्ध है और पूछी भी गई है परीक्षाओं में, तो बहुत महत्वपूर्ण पंक्ति है, यह इंपॉर्टेंट है और आप याद भी रखनी है। ये जाति के ब्राह्मण होने के कारण बड़े आचार विचार वाले योगी थे, किंतु आडंबर और पाखंड का के विरोधी थे। आगे हम पढ़ते हैं चौरंगी नाथ को। चौरंगी नाथ जिनका नाम, जिनको पूरन भगत भी कहते हैं, ये मत्स्येंद्र नाथ के शिष्य थे और गोरखनाथ के गुरु भाई थे। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने बताया कि पंजाब में लोक कथाओं में पूरन भगत की कथा की चर्चा होती है। कौन सी जगह? पंजाब में पूरन भगत की जो कथा होती है वे चौरंगी नाथ ही थे। तो जो वही पूरन भगत है वो चौरंगी नाथ ही थे, ऐसा मानना है डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी का। ये पहुँचे सिद्ध योग, पहुँचे हुए सिद्ध योगी थे। इनकी रचना प्राण सांकली है, रचना का नाम है प्राण सांकली। अतः तेरहवीं शताब्दी में नाथ संप्रदाय का प्रचार प्रसार तेज गति से हुआ। इन्होंने अपनी रचना शैली को उपदेश परक बनाकर संसार की माया और मोह का खंडन किया। इनका रहस्यवाद आगे चलकर कबीर के काव्य में प्रकट होता है। तो पूछा जा सकता है कि चौरंगी नाथ का रहस्यवाद भक्ति काल में कहाँ प्रकट होता है, तो कबीर के काव्य में। और यही सवाल जो कबीर के संदर्भ में भी पूछा जा सकता है कि कबीर का जो रहस्यवाद है उसकी का संबंध किससे माना जाता है, तो चौरंगी नाथ के रहस्यवाद से माना जाता है। hindi sahitya में नाथ संप्रदाय का प्रभाव इस प्रकार रहा है। बौद्ध धर्म के प्रचार को कम करना, इन्होंने उसके प्रचार को कम किया। ईश्वरवाद में आस्था का प्रसार किया तथा अंतः साधना पर जोर दिया। और अगली विशेषता है, या कहें कि जो नाथ संप्रदाय का जो प्रभाव है वह है भारतीय मनोवृत्ति के अनुकूल आचरण कर जनजीवन में स्थान बनाना। अगला जो प्रभाव है नाथ संप्रदाय का वह है योग क्रियाओं का समावेश करना। योग क्रियाओं को अपनाया गया नाथ संप्रदाय में। समावेश करके अनाचारी जीवन के प्रति वितृष्णा का भाव भरकर नाथों के जीवन को सदाचारी बनाना। और हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार नाथ संप्रदाय ने परवर्ती संतों के लिए श्रद्धाचरण प्रधान धर्म की पृष्ठभूमि तैयार कर दी। जिन संत साधकों की रचनाओं से hindi sahitya गौरवान्वित है उन्हें बहुत कुछ बनी बनाई भूमि मिल गई है।
यह जो कथन है वो डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी का महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना है, स्मरण रखना है। तो यह था नाथ संप्रदाय का अध्ययन। आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में जाकर ज़रूर बताएं और आप इसी तरह अपना स्नेह बनाए रखें। चैनल यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। जय हिंद।